जब आपसे ऐसे सवाल पूछे जाते हैं जो थोड़े अपमान जनक हैं, तब भी आप शान्त रहते हैं। चाहे बाउंसर हो या गूगली, मैं शान्त रहता हूँ। मैं बस एक सामान या इनसान है। सभी दूसरे लोग जिन्होंने अपने जीवन में खुद ही कमियां अपना ली हैं, वो सभी सोच रहे हैं कि मैं कुछ खास हूँ। क्या रामायन और महाभारत वाकई हुई थी या वो सिर्फ एक कहानी है। ये कहानियों को किसी न किसी रूप में आपके भीतर कुछ चीजों को ठीक करना चाहिए, आपको जीवन के बारे में कुछ करने की प्रेरणा देनी चाहिए, लेकिन आज बस जानकारी दी जा रही है। 1452 में ये युद्ध हुआ, 1566 में वो युद्ध हुआ, आप उसका क्या करेंगे? मिट्टी में पोशक तत्व बिलकुल नहीं है। इसका मतलब है अधिकान शाबादी की मौत। हमारे सामने ये चुनौती है, और ये हमारा सौभाग्य है कि हम या तो इस धर्ती के जीवन को बरबाद होने से बचा सकते हैं, या हम बस देखते रहें। ठीक है, तो मैं आपसे सबसे पहले ये पूछना चाहता हूँ कि जब आपसे ऐसे सवाल पूछा जाते हैं, जो थोड़े अपमान जनक हैं, या जो परिशान करने के लिए होते हैं ताकि आप कोई रियाक्शन दे, तब भी आप शान्त रहते हैं। आपका ये गुण ऐसा है जो मैं वाकई चाहता हूँ कि हमारे अंदर भी हो, क्योंकि हम असल में सोशल मीडिया पर नए हैं, लगता है, ठीक है। नहीं, मैं सिर्फ इसलिए शान्त नहीं रहता क्योंकि एक बाउंसर सवाल पूछा गया है, मैं बस शान्त हूँ। चाहे वो बाउंसर हो या गुगली, मैं शान्त हूँ। उस सवाल की वज़ा से नहीं, या उस विशेश सवाल से बचने के लिए नहीं। मैं ऐसा ही हूँ। ठीक है, मैं ऐसा क्यों हूँ। देखिए, मूल रूप से जिसे आप रियाक्शन कहते हैं, वो ये है कि आपकी एक शमताएं आपकी मर्जी से काम नहीं कर रही हैं। आपके विचार, आपकी भावना और आप जो बोलते हैं, वो उस तरह से नहीं हो रहे जैसे आप चाहते हैं, तो इसे अपंग होना कहते हैं। अलो, अगर आप अपने हाथों का इस्तमाल या अपने सर का इस्तमाल अपनी मर्जी से नहीं कर सकते हैं, तो ये बहुत बड़ी रुकावट है, है ना। तो मैं सिर्फ एक सामान या इनसान हूँ, जो अपने विचा तो कि आपनी हैं, वो सभी सोच रहे हैं कि मैं कुछ खास हूँ, नहीं मनुश्य को ऐसा ही होना चाहिए, क्योंकि आप इस धर्ती के एकलोते ऐसे प्राणी हैं, जिसे एक बीइंग कहा जाता है, किसी दूसरे प्राणी को बीइंग नहीं कहा जाता, क्यों कहते हैं आपको human being, क क्योंकि ये माना जाता है कि आपको पता है how to be, यानि कैसे होना है, अगर आपको कैसे होना है आता, तो क्या आप खुद को अनंदित रखेंगे या दुखी? मैं बस इतना ही कर रहा हूँ. तो हमारा अगला सवाल ये है कि कई बच्चे अपने एक्जाम की वज़े से इस समय बहुत तनाव में हैं, तो जैसे आप तनाव पून स्थितियों में भी शान्त रह पाते हैं, जैसे मेरा मतलब है ये तनाव पून स्थिति नहीं है, लेकिन ये कुछ ऐसा है जो प्लान के हिस आप से नहीं हो रहा है, तो जब भी, जैसे माइक टाइसन ने कहा है कि सब कुछ प्लान से चलता है, जब तक आपके चेहरे पर पहला मुक्का नहीं पड़ता, तो जब चीजे प्लान के अनुसार नहीं हो रही हों, तब हमें क्या करना चाहिए, खास कर बच्चों को? एक्जाम आपके प्लान के हिसाब से नहीं होने चाहिए, आपकी पढ़ाई आपके प्लान के हिसाब से होनी चाहिए, एक्जाम में हमेशा आपके लिए बिल्कुल नए सवाल होने चाहिए, वरना एक्जाम का क्या मतलब है, ठीक है? तो समस्या ये है कि हम सोच रहे हैं कि एक्जाम एक समस्या है समस्या ये है कि हम कुछ ऐसा कर रहे हैं जिसमें हमारी दिल्चस्पी नहीं है बिल्कुल ज्यादातर लोगों की इसमें दिल्चस्पी नहीं है क्योंकि ये बड़े पैमाने पर शिक्षा है सभी को स्कूलों से गुजरना पड़ता है, सभी को physics, chemistry, maths, bio पड़ना पड़ता है, ये वास्तविक नहीं है, ये दुनिया में बौधिक वास्तविकता नहीं है, हर कोई इसके लिए नहीं बना है, कोई संगीत में अच्छा होता है, कोई किसी और चीज में अच्छा होता है, ल अगर हम जानते होते कि हम क्या पड़ रहे हैं, अगर हमें विशय में रुची होती, तो हम कोर्स नहीं पड़ रहे होते, हम उससे भी ज्यादा पड़ने लगते हैं ना, तब एक्जाम एक खेल बन जाते, लेकिन अभी एक्जाम सभी के लिए इतना बड़ा तनाव है, क्यो आपको इतना पैसा मिलेगा, अगर आप ऐसा करेंगे, तो आप ऐसे जी सकेंगे, तो इसीलिए वे पड़ रहे हैं, तो स्वाभाविक रूप से वो इस प्रक्रिया को भुगतेंगे, तो ये बहुत जरूरी है, योग में हम कहते हैं, अगर आपकी एक आँख लक्ष पर है, तो रास्ता खोजने के लिए आपके पास एक ही आँख होगी, और ये काम बहुत मुश्किल है, बेसर, अगर आप अपनी दोनों आखों से रास्ता खोजते हैं, तो अपनी क्षमता और जुनून के हिसाब से आप स्वाभाविक रूप से जितना चाहें उतना आगे बढ़ तो यही समस्या है, लक्ष पर ध्यान देने का ये पश्चमी तरीका है, वो लक्ष के प्रती समर्पे थें, ये चीज मैं यहां हमारे लोगों में बदल रहा हूँ, यहां लोग प्रक्रिया के प्रती समर्पे थें, और अगर आप प्रक्रिया को अच्छे से करते हैं, तो ल आपने पेड की बात की कई बार लोग कहते हैं कि हमारी शिक्षा प्रणाली हमें हमारी जड़ों से अलग करने की कोशिश कर रही है खासकर जैसे रामायन और महाभारत जैसे प्राचीन भारतिय महाकावियों की बात आती है अब रामायन और महाभारत में महान लीडर्शिप के सबक है जो राजाओं को सिखाये जाते थे ताकि उन्हें बहतर लीडर बनाया जा सके तो बहुत बार बातचीत इस विशेश सवाल पर अटक जाती है कि क्या रामायन और महाभारत वास्तविक थे या वो सिर्फ हमारे भविश्य में हमारा मार्गदर्शन करने के लिए बनाई गई कहानिया थी तो इसके बारे में आपके क्या विचार है कल आपके जीवन में जो कुछ भी हुआ अगर आप किसी को आज बताते हैं तो वो एक कहानी है न चाहे दिल्चस्प कहानी हो या उबाव कहानी बस यही सवाल है लेकिन वो कहानी है तो यहां तक की मैं शब्दों के साथ खेल रहा हूँ हिस स्टोरी मतलब उन्होंने हर को छोड़ दिया यह हिस स्टोरी है तो उस समय लोगों के साथ क्या हुआ वो कहानिया पीड़ी दर पीड़ी लोगों को कही जाती थी पीड़ी की जरूरत के हिसाब से उसका संदर्ब थोड़ा बदलता गया ये देश में एक लचीलापन ये है लेकिन जीवन को देखने के पश्चिमी तरीके में सिर्फ तत्य महत्वपून है मैं पूछ रहा हूँ लोग ये बहस कर रहे हैं अगर कृष्ण का जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ था तो वो काले कैसे थे शायद ये सब गलत है या शायद वो एक दक्षिन भारती थे ये बेवकूफी है मैं कह रहा हूँ कृष्ण काले थे या नहीं उनकी नाक्थ ही या नहीं आपको क्या परिशानी है हमें इस पर ध्यान देना चाहिए कि वो आपको क्या प्रेरना देते हैं उनका चरित्र आप उन्हें नहीं जानते ठीक है जिस चरित्र को हम कृष्ण कहते हैं वो आपको क्या प्रेरना देते हैं लेकिन इतिहास बताने का पश्चिमी तरीका देखिए। बस इस साल में ये हुआ, उस साल में वो हुआ, इस आदमी ने उस आदमी को मार डाला। हम ये चीजें नहीं जानना चाहते हैं। लोगों के दिल और दिमाग में क्या हुआ। उन्हें सही और खलत काम करने के लिए किस चीज ने प्रिरित किया क्योंकि ये इनसानों की कहानी है। इस मानविय कहानी को किसी न किसी तरह से आपके अंदर कुछ चीजों को ठीक करना चाहिए। आपको जीवन में कुछ प्रिरिना देनी चाहिए। इस देश में इतिहास के पीछे यही विचार है, लेकिन आज बस जानकारी दी जाती है, 1452 में ये युद्ध हुआ, 1566 में वो युद्ध हुआ, आप उसका क्या करेंगे, आप एक भिवकूफी भरा एक्जाम पास कर सकते हैं, बस, इसका आपके जीवन में क्या महत्व है, कि इस राजा ने उस राजा को मार डाला, ऐसा हुआ, वैसा हुआ, ये हुआ, वो हुआ, इसका मतलब क्या है, जब तक हम ये नहीं जानते कि उनके दिमाग में क्या चल रहा था, उन्होंने वो काम क्यों किये, तो ये दिल को छू लेनी वाली कहानिया है, खैर परसों जो बान सकते हैं कि शायद वे मौजूद ही नहीं थे, क्योंकि कोई सबूत नहीं है, कोई सबूत नहीं है, पर ये जीवन को देखने का एक बेवकूफ तरीका है, ये जीवित कहानिया हैं जो इस देश का इतिहास हैं, ठीक है, शायद बढ़ा चड़ा कर कहा गया हो, बड़ी बातें की गई हों, कुछ बदलाव हुए हों, लोगों ने शायद इसे अपनी जरूरत के हिसाब से थोड़ा बदला हो, हाँ उन्होंने वो सब किया है, पर उन कहानियों का मूल हिस्सा इस देश का इतिहास है, ठीक है, लेकिन दुर्भागे से दुनिया में जो कुछ भी त तीन हजार साल से ज्यादा पुराना है, लोग उसे पौरानिक कथा कह रहे हैं, नहीं, ये सच है, तो सद्गुरु जी मैंने सुना है कि अभी आप मिट्टी बचाओ अभियान चला रहे हैं, तो क्या आप हमें बता सकते हैं कि जिस मिट्टी के संकट का अभी हम सामना कर रह हैं, वो कितना गंभीर है? जिसमें आप कुछ नाइटरजिन, फॉस्फरिस भेंक कर उसे ठीक कर दें, ये एक जीवित पदार्थ है, मुठी भर मिट्टी में आठ से दस अरब जीव होते हैं, एक मुठी मिट्टी में, तो मैं कह रहा हूँ कि ये मानव आभादी से अधिक है, पर हमने इसे मरने दिया है, ये कैसे हुआ? क्योंकि खेती को उद्योग की तरह चलाया जा रहा है, जहां मिट्टी में कोई और्गानिक चीजें नहीं डाली जा रही है, जैविक पदार्थ उन सभी जीवों के लिए भोजन होता है, जिससे वो पनपते हैं, और वो पौधों के साथ पोशक तत्वो का आदान प्रदान करते हैं, बदले में वो कार्बन को सोखते हैं और कार्बन शुगर बनाते हैं और सुक्ष मजीव के साथ आदान प्रदान करते हैं, हमें समझना चाहिए कि ये सुक्ष मजीव हमारे अस्तित्व का आधार है, यहां तक कि इसका विकास से जुड़ा हिस् हम अपने पैरों के नीचे चल रही गतिविधी का एक reflection है वहाँ जो microbes की गतिविधी हो रही है यहाँ भी वही हो रहा है और आपके शरीर के सिर्फ 40 प्रतिशत हिस्से में आपके वन्ष का genetic content है बाकी का हिस्सा microbes हैं आपका 60 प्रतिशत हिस्सा सुक्ष मजीव या microbes है आप दोनों में आप एक दूसरे को ऐसी प्रजाती का नाम दे सकते हैं जो प्रमुख हो तो यही चीज मिट्टी में एक बड़े पैमाने पर हो रही है आज ये सभी जानते हैं कि आप में microbiome या सुक्ष मजीव के बिना आप खाना नहीं पचा सकते यही चीज मिट्टी में भी होती है पौधों को सुक्ष मजीवों या microbes के बिना वो पोशक तत्व नहीं मिल सकते जो उन्हें चाहिए क्योंकि वो जीव ही इस धर्ती पर जीवन का आधार है UNFAO के हिसाब से हर साल औसतन सुक्ष मजीवों की 27,000 प्रजातियों का विनाश हो रहा है औसतन वो कह रहे हैं कि 27,000 प्रजातियां न कि जीव विलुप्त हो रही है अगर ये ऐसे ही चलता रहा तो लगभग 30-40 सालों में हम एक ऐसी स्थिती में होंगे जहां हम भोजन नहीं उगा पाएंगे और अगर हम तब मिट्टी में फिर से जान भूकने की कोशिश करेंगे तो इसमें 1.500 से 200 साल लगेंगे यानि अधिकांश आबादी को अपनी जान गवानी पड़ेगी लेकिन आज अगर हम अभी ये प्रयास करते हैं अभी अगर हम दुनिया भर में मिट्टी की क्वालिटी और पर्यावरण को सुधारने के लिए राश्ट्रियन नीतियों पे जरूरी काम करते हैं तो दस से पंद्रा या अधिकतम बीस सालों के समय में हम एक महत्वपून बदलाव ला सकते हैं तो एक पीडी के रूप में हमारे सामने ये चुनौती है और ये हमारा सौभाग ये है कि हम या तो इस धर्ती के जीवन को बरबाद होने से बचा लें या हम बस देखते रहें मैंने सोचा कि हमें इसे युही चलने नहीं देना चाहिए तो मेरी उम्र 65 साल है और अब मैं लंडन से कावेरी बेसिन तक 30,000 किलोमीटर की दूरी तै कर रहा हूँ आप जानते हैं 30,000 किलोमीटर की यात्रा में मज़ा नहीं आता पर मैं ऐसा इसी लिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं लोगों को समझाना चाहता हूँ कि ये कितना जरूरी है लोग कह रहे हैं ओ आप ऐसा क्यूं कर रहे हैं मैं कह रहा हूँ आप ऐसा क्यूं नहीं कर रहे हैं मैं पूछ रहा हूँ ऐसा पहली बार हुआ है कि हम यहाँ बैठ कर दुनिया के लाखों लोगों से बात कर सकते हैं ठीक है जब हमारे पास ऐसी ख्षमता है तो हमें इसे सक्रिय करना चाहिए इस पर नीती बनाने के लिए हम 3-4 अरब लोगों तक पहुँचना चाहते हैं ताकि वो भी मिट्टी के बारे में बात करें अब ये ज़रूरी नहीं है कि हर कोई मेरा समर्थन करे या ऐसा कुछ 21 मार्च से 100 दिन तक सभी को 100 दिन तक मिट्टी की बात करनी चाहिए अगर आप ऐसा करते हैं तो हम सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर ये नंबर इकठा करेंगे और एक ऐसी स्थिती बन जाएगी जहां 3-4 अरब लोग मिट्टी के बारे में बात कर चुके होंगे कोई भी सरकार इसे नजरंदाज नहीं करेगी क्योंकि एक लोगतांत्रिक राष्टर में आकड़े सबसे बड़ी चीज है और हमें नंबर तयार करने होंगे सरकार हैं धर्ती और देश की लंबे समय की भलाई पर निवेश क्यू नहीं कर रही है क्योंकि ये लोगों ने इस बारे में बात नहीं की है लोगों को बोलना होगा लोगों को ये समझना होगा कि एक लोकतांत्रिक देश में सबसे शक्तिशाली चीज जो आपके पास है वो है आपका वोट और आपकी आवाज मुझे नहीं पता कि वोट का आप क्या करेंगे पर कम से कम अपनी आवाज उठाएं सौ दिन तक बोलें पांच-दस मिनिट बिताएं दिन में पांच मिनिट काफी हैं हर दिन दिन में पांच मिनिट बस उन सभी प्लाटफॉर्म्स पर जहां आप बोल सकते हैं बस कुछ कहें हम वेबसाइट पर धेर सारी चीज़ें अप्लब्द कराएंगे आप उसे वहां से लेकर उसे अपने हिसाब से इस्तमाल करें अगर आपको वो भी नहीं आता तो बस कहें मिट्टी बचाओ आईए इसे संभव बनाएं हर दिन हमारे हर वीडियो के अंत में हमारे पास एक छूटा हिस्सा होता है जिसका नाम है हम क्या कर सकते हैं जिसमें हम लोगों को प्रेणा देते हैं अपने स्थर पर कुछ करने की प्रेणा कुछ हैसा जो वो अपने दैनिक जीवन में कर सकते हैं ताकि इस मुद्दे पे मदद की जा सके जैसे हमारा उद्देश है भारत और दुनिया को एक प्रतिशत बहतर बनाना क्योंकि ये विश्वास करना जरूरी है कि व्यक्तिगत स्तर पर भी हम कुछ ऐसी चीज़े कर सकते हैं जो यूगदान देंगी और कुछ बड़ा करने में मदद करेंगी तो हमारे जैसे किसी व्यक्ति के लिए जो शहरों में रहता है या जो गाओं का किसान है आपको क्या लगता है इस उद्देश्य में मदद करने के लिए हम क्या कर सकते हैं ताकि मिट्टी को लंबे समय तक जीवित रहने में मदद मिल सके देखिए अभी अगर सभी अपने स्तर पर कोशशें करके मिट्टी को ठीक करना चाहें तो ये काम नहीं करेगा हमें इसे नीती का हिस्सा बनाना होगा आप किस शेहर में रहते हैं मुंबई मुंबई में हैं आज कानून है मान लीजिया आपके पास मुंबई शेहर में 5000 वर्ग फुट का प्लॉट है आप वहां 5000 वर्ग फुट की इमारत नहीं बना सकते आपको 2000-3000 के आजपास बना कर अपने और अपने पडोसी के लिए कुछ जगए छोड़नी होगी ऐसा कानून है आप अपने हिसाब से इमारते नहीं बना सकते लेकिन मुंबई के कुछ ऐसे हिस्से हैं मान लीजी आप धारावी गए अगर आप वहां जाते हैं तो ऐसे घर हैं जहां खिड़की जैसी कोई चीज ही नहीं है एक ही दर्वाजा होगा वही दर्वाजा अंदर वही दर्वाजा बाहर वही अंदर का दर्वाजा वही बाहर क्योंकि हर जगा लोगों ने कुछ बना दिया है, जैसा उन्हें ठीक लगा वैसा, ऐसा क्यूं हुआ? क्योंकि इसके बारे में कोई कानून नहीं है, यही फर्क है, पॉलिसी होने और पॉलिसी नहोने के बीच, अभी अगर आपके पास दस एकर जमीन है, तो आप उसका हर एक इंच जोट सकते हैं, जैसे आप चाहें उसका उपयोग कर सकते हैं, 10-15 सालों में आप उसे रेत बना सकते हैं, आपको ये पूछने के लिए भी कोई कानून नहीं है कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, ऐसा कानून जरूरी है, क्योंकि दुनिया की 71 प्रतिशत भूमी पर खेती होती है, अगर आप ऐसा कानून नहीं बनाएंगे कि खेती की भूमी को कैसे रखा जाए, तो हम एक बड़ी आपदा की ओर बढ़ रहे हैं, ठीक है, अगले 5-10 वर्षों में दुनिया के कई हिस्सों में बड़े पैमाने पर अकाल की आशंका है, संयुक्त राश्र साफ साफ कह रहा है कि 2035 तक भोजन की कमी से दुनिया भर में दरजनों ग्रह युद्धों की उम्मीद है, 2045 तक हम 40 प्रतिशत कम भोजन का उत्पादन कर रहे होंगे और हमारी जनसक्या 9 अरब से ज्यादा होगी, हम ऐसी दुनिया में नहीं रहना चाहेंगे, ये ऐसी दुनिया नह जिसे हम अपने बच्चों को सौंपना चाहेंगे, तो ये बहुत जरूरी है, और सबसे बढ़कर अभी एक ऐसा समय है, जब हमारे पास इसे पलटने का मौका है, अगर हम इसे अभी नहीं पलटते हैं, तो हमें अगले कुछ दशकों में जबरदस्त पच्टावा होगा, त इस बारे में अपनी आवाज उठाएं, इससे फर्क पड़ेगा, बस एक आखरी गुजारिश है सद्गुरू, हम हर वीडियो को इसे एक लाइन से खत्म करते हैं, और यही वज़ा है, फर्क पड़ता है, इससे फर्क पड़ता है, तो अगर आप वो लाइन कह पाएं, तो बहुत अच्छा होगा. कि swoimna, हमें बोलता नहीं. खैर, इसलिए हमें इसे संभव बनाना होगा, आए ऐसे संभव बनाएं, आए ऐसे संभव बनाएं, आए आए इसे संभव बनाएं. mistaken, एंगी तो मुज्ट, थाइंप एंगी इसे संभव बनाएं. जाल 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 जाल